कौत है पुक्ट स्वेल चुपक्तों एस अधर सुन्हह सांपर है, एक सम्सक्राइब फालो को तौड हाई खुंग्शन्हें इस थर्वेशर्स 95 को पृत है, करने प्रफीय मैं और प्रषाइजिन न्युम्हें ! जी विए एक्सराइज 15 क्रिस्ट नमबर वान है वार्पस वीच आप फॉल्विंग और टू एंड विच आप फॉल्स कौन से इसमें सही और कौन से गहते हैं इसमें फॉस्ट है वार्पस द्वज़े से देखते हैं इन राइट एंगल ट्राइंगल ट्रेग्ल में जो बड़्पस उन गोलह हो हूं अमें राइट विचंप से बड़्ट निए हो को था ओऊंचिन से अप्शे प्रूंड्स राइट अंगल 60 पे होगा, राइट वज़े 60 पे नहीं होता, राइट हमेशा 90 डिगरी के ओपर रखता है तो इसे से सेक्ट अप्शन लेगा हमारे पस फॉर अप्शन लेगा, ग्रेटर अंगल भी 90 होता है और राइट अंगल भी 90 होता है उसके बाद अर ग्राइट राइट राइऑगल हाइपोटिनिस ईससएड आपूजित तु रा इंगल भी देखे है यह हमारे पस है और यही परणी डिगरest नाइंट है इसके अप्वजित यह बरी साइट है इसए हम कहते है यह हमारे पस हायपोटिनिस तो थर्ड आप्शन है यह गिल्कुल डू है जो हमारे पास राइट के अपोजिट साइड होती है उसे हम हाइपोटिनियस को होती है उसके बाद 4 है अब देखिए हमारे पास राइट आइंगल ट्राइंगल किदर देखें यह राइट आइंगल प्राइंगल यह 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 इसमें जो लॉंगर साइड होती है और तो यहां पैथागोरस पेखिए पोर्त है और ओर इकोल होगा सी स्केर एक्ट। इक बडूट एकोछ ब्लस बी स्केर तिये हमारे पस पैथागोरस पेखिए मेंट थी। यह है फॉर्ट डूट उसके बाद 5 है प्रवाइब देखें प्रवाले को अब यह हमारे पास एक राइट अंगल ट्राइंगल इसमें हमारे पास यह 3 संटीमेटर यह 4 संटीमेटर और इसमें का यह हमारे पास कितना होगा यह 5 संटीमेटर होगा यह हमने चेक करें इसको चेक करेंगे यह 5 आता है यह ने यह हमारे पास A है यह B है और यह C है यह C हो जाएगा यह B हो जाएगा और यह B हो जाएगा यह दिखेंगे बाय पैथाबोर स्टीम पैथाबोर स्टीम पैथाबोर स्टीम के और यह क्या बनेगा कि यह लेगा C square is equal to A square plus B square अब C square यह है यह equal होजेगा A square की value हमारे पास यह 4 square होजेगा प्लस B square यह 3 square होज़गा c square is equal to 4 square 16 plus 3 square 9 add करेंगे तो c square is equal to 25 आजेगे दोनों तरफ अगर इसके scale root करते हैं तो c square square root is equal to 25 square root तिहां से मैं c के वहले जाओ 5 और यह हमारे पास hypotenuse है और hypotenuse हमारे पास five आया है तो इसका मतलब यह हमारे पास statement true थी fifth option इसके है कि आपकर यह true मुझेगा इसके बास six है यह hypotenuse आपके इसosalus right दाएंगे isosalus है और right दाएंगे अभी देखिए यह हमारे पास isosalus है और right angle दाएंगे इसमें हमारे पास है जो measurement है under root hypotenuse इसका जहाओ अंडर root 2 cm दाएंगे और इसससा जहाओ रटाएंगे देखिए इसकी लेंग्ध भी 2 है इसकी लेंग्ध भी 2 है चेक करें कहीं अब इसमें हम लेट करेंगे इसकी जो side है यह भी x है यह यह है इसमें हमारे पास ही दोरों sides के होती है इकोल होती है पैसागोरस के रहें इसके हमारे पास इसकी लेगा x square plus xk स्केर रूट से स्केर के इंसर 2 इकोल होगा हमारे पास 2xk की तो इधर आके डिवाइड हो जाएगा 2 by 2 is equal to xk यहां से xk की value 1 आ जाएगी और इसका स्केर रूट नहींगे तो x की हमारे पास क्या जाएगा इसकी मजरमेंट 2 होगी लेकिन 2 नहीं इसकी मजरमेंट 1 है इस वएसे यह option के आज़े में यह false है यह थे हमारे पास इसके 2 false है next है इसका question number 2 है question number 2 short question है find the unknown value in each of the following इसमें unknown जाए इसकी value हमने find करनी question 2 है हमारे पास अब यह हमारे पास 3 है यह 4 है और यह x हमने find करना है यह a होगा यह b होगा और यह c c के अपूजट c a के अपूजट a और b के अपूजट d पैथागोरस के रूम use करें by पैथागोरस के रूम पैथागोरस के रूम के इसमें eb का scale यह नहीं x scale equal हो जाएगा 4 scale plus 3 scale x scale is equal to 4 scale 16, 3 scale 9, x scale is equal to 25, scale रूम यह नहीं से हमारे पास 5 रूम यह दा question 2 इसका part number 1 अभी हम इसका part number 2 देखने हम से the next question number 2 part 2 है हमारे पास इसमें measurement देखें यह हमारे पास 6 है यह x है और यह 10 cm है इसमें हम इस x को find कर दो अभ इसको देखेंगे यह हमारे पास a b c c keep a good c keep a good by a complete e by a pathetic ठीर हो हे स्केर हों क्या हमारे पास C haar is equal to A square plus B square C हमारे पास 10 है यह 10 square होजेगा A6 है 6 square होजेगा plus B square X square होजेगा नेक्स्ट हमारे पस 10 स्केर 100 वजेगा एक्वल टो 6 स्केर 36 ब्लस एक्स की प्लस 36 इदर आएगा तो माइनस 36 वजेए माइनस करें तो 1 हमारे पस आजएगा यह 64 आजए 64 एक्वल एक्स केर दोनों तरफ से रूट करेंगे तो हमारे पस final value इसकी का बले ही? final हमारे पस x की value ऊक्प आजए हमारे पस x जोов 8cen2 उसके वान x की part 3 में है part number 3 देखें part 3 है यह figure हमारे बला बला रिस तरे है इसमें ए 13 cm, 5 cm और ए X पाइं ते हैं नाम भी आप देहेंगे A, B, C, C क्योंपक्त C, B क्योंपक्त B, A क्योंपक्त E बाइपेफगोरस थेरूम, बाइपेफगोरस थेरूम उसके हैं बाइपेफगोरस थेरूम यह जाएगा C scale is equal to A scale plus B scale C हमारे पस 13 scale equal to A क्यों हमारे पस E हमारे पस E हमारे पस X scale plus B हमारे पस 5 scale 13 scale 169 हो जाएगा X scale plus 5 scale 25 25 इदर रहेगा तो माइनस हो जाएगा माइनस के जाएगा 144 जाएगा यह मारे पस E equal हो जाएगा X scale के अब दून तरफ इसके scale रहेगा यह जाएगा 144 scale is equal to X scale scale यहां 12 cm आजेगा हमारे पस X scale X 12 आजेगा लास्ट पार्ट इसका पार्ट नमर 4 यह है हमारे पस इसमें यह 1 है यह X है और यह under root 2 cm अब इसमें हमें एक्स को फाइंट करना है यह जाएगा हमारे पस यह A है यह B है CC के बुलेट C, B के बुलेट V, A के बुलेट A यह पैथागोल सेरम पैथागोल सेरम क्या बनेगा यह जाएगा हमारे पस C scale is equal to A scale plus B scale अब इसमें values apply करें C की value हमारे पस under root 2 scale हो जाएगा equal to A हमारे पस X scale और B जाए यह 1 scale scale rule से scale के answer 2 equal to X scale plus 1 square 1 plus 1 कि दर हैगा तो minus 1 हो जाएगा इसको minus करेंक तो 1 equal to X scale दोनों तरफs scale root करनें यहां से एक्स की value हमारे पस 190 यह जाएगा इसमें मारे पस review exercise 15 complete होगे इसमें हम इनक्तों मस्ताइओ इसको करें साम्ने कोई लोका तोम है से डिसकोस करें Chapter 15 हमारा close नेक्स इंशाला हम इसका Chapter 16 शुरू करेंगे विडियो लेक्टन से बैसको लाइक करें और बुए में चीचछे एंस सब्सक्राइबु कुमा फर चीजिए सनु आहिंगे के ले चाहेंगों लुगा चीजिए।